Hello everyone, welcome to Connors Study तो ये आपकी सामने JK Bank का syllabus है तो एके करके मैं आपको सब कुछ समझाऊँगा और सब कुछ क्लियर कर दूँगा देखो बात करेंगे सबसे पहले नितिन सर के बारे में नितिन सर एक्सपर्ट है, अर्थमेटिक सेक्शन है इस वक्त उन्होंने percentage chapter शुरू कर दिया हुआ है और almost वाज इसे खतम कर देगे और नितिन सर आपको पढ़ाएंगे percentage, time and work, time, speed and distance, profit and loss, simple and compound interest, ratio proportion, boat and streams, pipe and systems and mixture and delegation नितिन सर को ऐसी ऐसी tricks आती हैं कि I promise आपने कभी नहीं देखी होंगी जो उनकी concepts हैं, जो उनकी skills हैं, वो बहुत ही high level की skills हैं अगर आप उनकी हर एक वीडियो धिहान से देखेंगे, धिहान से notes पनाएंगे तो ये सारे chapters आपके completely cover हो जाएंगे Next है हमारे बाद विशाल सर विशाल सर expert है speed maths में अगर आपको speed maths नहीं आती हैं तो आप paper time से solve करे नहीं पाओगे अगर मैं आपको, मैंने आपको पहले भी बताया था अगर मैं आपको 10 घंटे दे दूंगा एक paper solve करने के लिए तो आप अराम से कर लोगे लेकिन अगर वही paper आपको 20 min में solve करना होगा आप नहीं कर पाओगे तो यह आपको calculation के trick से नहीं पता आपको shortcut से नहीं पता कैसे लगांगे तो विशाल सर इस चीज में expert है विशाल सर आपको हर एक topic जो दिख रहे हैं आपको number series, simplification, quadratic, approximation, average, speed match के trick हर एक के उपर 8-9 lectures देंगे इतनी practice करवाएंगे कि आप बिल्कुल perfect हो जाओगे इन चीज़ों के लिए ठेक है आपने क्या करना है आपने हर एक video उनकी देखनी है और उसके notes बनाने है अब हम बात करेंगे श्रद्धा मैम के बारे में तो श्रद्धा मैम expert है reasoning section में she is very intelligent very sharp वो आपको complete की tricks बदाएंगे about reasoning section reasoning section एक बहुत ही scoring section होता है 35 number का pre में आता है और 50 number का means में आता है अगर आप इसमें completely involved नहीं होंगे तो आपका score section में कही न कहीं कम रह जाएगा इसलिए मैं आपको हर एक topic पे 3-4 videos बनाके समझाएंगे ताकि आप completely इसमें perfect हो सके अब end में हूँ मैं data संभव sir तो मैं आपको data interpretation पढ़ाऊंगा और वो मैंने already start कर दिया है total में 35 lectures जालूँगा DIQ की उपर हर type की DI cover करवा दूँगा 1850 पोजो हैं वो बार बार नहीं आती है इसलिए आपको समझना होगा कि you can't miss this chance अब do or die वाली situation है एक अच्छी नौकरी लग जाए उसके पिछे थोड़ी बहुत महनत तो चाहिए और आपकी महनत सिर्फ इतनी है कि आपने वीडियो देखनी है उसके notes उनाने है और उसको practice करना है हम जितने भी teachers नहीं आपे हमारा सिर्फ और सिर्फ इतना motive है कि जो लोग financially weak है उनकी help की जाए थोड़ी इस course से यह completely free course है हम हर एक topic आपको cover करेंगे और end में हम आपको test series भी लगवाएंगे बस आपने हिम्मत रखनी है और पढ़ाई पूरी तरह करनी है अच्छी तरह करनी है पूरी तरह एंग्रॉस हो जाना है end में सिर्फ इतना बोलूँगा मैं कि ऊपर वाला आपको एक अच्छी जंदगी दे thank you